दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन Phonepe की मदद से किसी और को पैसे कैसे भेज सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आप Phonepe एप्लीकेशन माध्यम से तीन अलग-अलग तरीके से पैसे भेज सकते हैं। सबसे पहला माध्यम है मोबाइल नंबर, यानी आप सीधे उनके Phonepe नंबर टाइप करके उनके खाते में पैसे भेज सकते हैं। दूसरा माध्यम है अकाउंट नंबर। जिस भी व्यक्ति को आप पैसा भेजना चाहते हैं आपको उनके खाते की डिटेल्स चाहिए, जैसे उनका खाता नंबर, नाम और उनके बैंक आईएफएससी कोड नंबर की आवश्यकता होगी। तीसरा माध्यम है क्यूआर कोड, यानी आपको कुछ भी टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सीधे क्यूआर कोड स्कैन करके आसानी से पैसे भेज सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पे Phonepe सॉफ्टवेयर ओपन करना होगा। Phonepe सॉफ्टवेयर ओपन हो चुका है और पहला ऑप्शन सीखेंगे मोबाइल नंबर के जरिए पैसे भेजने का। तो हमें चयन करना होगा to mobile number option. Option को चयन करते ही सर्च बार में लिखा आ रहा है सर्च एनी मोबाइल नंबर, यानी अगर मोबाइल नंबर आपका मोबाइल पे सेव है तो सर्च कर सकते हैं, अगर न्यू नंबर है तो आपको न्यू पेमेंट ऑप्शन चयन करना होगा। चलिए एक नंबर टाइप करते हैं। हमने एक दोस्त का नंबर टाइप किया। टाइप करते ही पैसे भेजने का ऑप्शन दे रहा है, जिसमें लिखा है एंटर अमाउंट और चार्ट, मतलब है कि आप पैसे भेजने के साथ चैटिंग भी कर सकते हैं। पैसे भेजने के लिए आपको अमाउंट टाइप करना होगा, जैसे हमने टाइप किया 500। अमाउंट टाइप करते ही रिसीवर का बैंक में जो भी नाम है उन नाम सब डिटेल्स आ चुका है। अगर आप किसी नए व्यक्ति को पैसे भेज रहे हो तो आप उनका नाम एक बार कंफर्म करा सकते हैं। अब हम पे ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। पे पर क्लिक करते ही आपको सीक्रेट पिन मांगेगा। फिर आपका जो भी Phonepe UPI पिन होगा उसको यहाँ पे एंटर करना होगा और फिर टिक मार्क के ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही देखिए पैसे उनके पास चले गए हैं। इसी तरह आप भी मोबाइल नंबर के माध्यम से इजीली पैसे भेज सकते हैं। अब सीखेंगे सेकेंड ऑप्शन अकाउंट नंबर, यानी अगर आपके पास किसी का अकाउंट नंबर होगा आप उनको पैसे भेज सकते हैं। इसीलिए आपको Phonepe में चयन करना होगा option to bank. New page खुल गया है। अकाउंट ऐड करने के लिए नीचे एक प्लस मार्क है, प्लस मार्क पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही बहुत सारे बैंकों का ऑप्शन दे रहा है, जिस भी बैंक का अकाउंट होगा उसी बैंक को चयन करेंगे। हम जिसको पैसा भेजना चाहते थे उनका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट है तो हम उसी को चयन किया। चयन करते ही अकाउंट नंबर टाइप करने के लिए ऑप्शन है और नीचे लिखा है आईएफएससी कोड नॉट रिक्वायर्ड। इसका मतलब है एसबीआई बैंक के लिए आईएफएससी कोड की ज़रूरत नहीं है। ध्यान रखें कोई कोई बैंक में आईएफएससी कोड मांगता है तो कोई कोई में नहीं।
अब अकाउंट नंबर डालेंगे। अकाउंट नंबर डालते ही अकाउंट पर्सन का नाम ऑटोमेटिक स्क्रीन पे आ गया है। पैसे भेजने से पहले आप नाम भी एक बार कंफर्म करा सकते हैं। फिर प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है। फिर आपको अमाउंट टाइप करना होगा जितना आप भेजना चाहते हैं। फिर आप पे मार्क पे क्लिक करेंगे। पे पे क्लिक करते ही आपका सीक्रेट पिन मांग रहा है। जो भी आपका UPI सीक्रेट पिन होगा वो यहाँ पे डालेंगे। फिर टिक मार्क पे क्लिक करेंगे। अब देखिए पैसे उनके अकाउंट पे चले गए हैं। आप भी इसी तरह किसी की अकाउंट पे इजीली पैसे भेज सकते हैं। तीसरा ऑप्शन है स्कैन क्यूआर कोड। कुछ टाइप करने की ज़रूरत नहीं, डायरेक्ट क्यूआर कोड स्कैन करके पैसे इजीली भेज सकते हैं। इसीलिए आपको Phonepe में स्कैन क्यूआर कोड ऑप्शन चयन करना है। फिर आपको क्यूआर कोड को स्कैन करना है। स्कैन करते ही नेम डिटेल्स आ जाएगा। अगर चाहे तो पेमेंट से पहले एक बार नाम भी कंफर्म करा सकते हैं। फिर आपको अमाउंट टाइप करना होगा। अमाउंट टाइप करके प्रोसीड टू पे को सिलेक्ट करना है। देन आपका UPI सीक्रेट पिन एंटर करके टिक मार्क पे क्लिक करना है। अब देखिए पैसे उनके पास चले गए हैं। इसी तरह आप भी क्यूआर कोड स्कैन करके इजीली पैसे भेज सकते हैं। इसी तरह आप तीनों तरीके से पैसे इजीली भेज सकते हैं। कौन सा तरीका आपको अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। वीडियो इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगा तो कृपया चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।